असलाम अलेकुम विवर्स, वेलकम टु मैं चैनल, आज हम तयार करेंगे बेसन और रवे की मिठाई, बहुती टेस्टी और बहुती लाजवाब तयार हुई है, इस रेसीपी को ज़रूर ट्राइ कीजिए, चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मैंने 1.5 cup बेसन लिया हुई, यह एक दम फाइन बेसन ही, इसे हम अच्छी तरह छान लेंगे, ताकि उसके अंदर की जो गुटलिया है, वह अच्छी तरह निकल जाए, ने बेसन को अच्छी तरह छान लिया है, उसके अंदर हम तीन चम्मच घी डाल देंगे, उ अब तक इसका अच्छा सा लड्डू न बन जाए, तब तक हम उसे मिक्स कर लेंगे, एक कडाई में मैंने एक चमच घी डाल दिया है, उसके अंदर हम कुछ ड्राइफरूट फ्राय करके निकाल लेंगे, आपके पास जो भी ड्राइफरूट हो, वह आप फ्राय करके निका अब उसके अंदर हम चाना हुआ बेसन डाल देंगे, उसे अच्छी तरह हम मिक्स कर लेगे, मैंने लोही की कडाई लिए, बेसन की कोई भी चीज बनाने के लिए, भूनने के लिए, आप लोही की कडाई का ही इस्तेमाल करें, अब उसमें आदा कब बारिक वाली सूजी डा फ्लेम पर ही उसे अच्छी तरह भूनते रहेंगे, हमें चम्मत चलाते रहना है, वरना हमारा बेसन जल सकता है, इसलिए हमें चम्मत कंटीनू चलाना है, इसमें यही मैनत का काम है, बस उसे अच्छी तरह भूनना है, अगर हमारा बेसन थोड़ा सा भी कच्छा रहता है, तो हमारी मिठाई बिगड़ जाएंगे इसलिए हमें बहुत ही आराम से और और अच्छे से भूनना आए जितनी अच्छी तरह हम बेशन भूनेंगे उतना ही टेस्टी हमारा मिठाई तया आँगी हमें मीडियम फ्लेम पर ही उसे अच्छी तरह भूनना है जैसे कि आप देख सकते हो हमारा बेशन कितनी अच्छी तरह फूलने लगाए जब तक हमारा बेशन अच्छी तरह गोल्डन ना हो जाए तब तक हमें भूनना ही इसका यहीं एक मेहनत का काम है इसे हम अच्छे से भूनना है जितने अच्छी तरह हमारी भूनेंगे उतने ही अच्छी तरह हमारी मिठाई तयार होंगे मारा बेशन अच्छी तरह गोल्डन ब्राउन हो चुका है इसे भूनने के लिए मुझे 8 से 9 मिनिट लग चुके है हम चमत चलाते जाएंगे हम चमत चलाते जाएंगे हमें मीडियम फ्लेपरी इसे अच्छी तरह भून लेना है अब हम गयस आफ कर देंगे और चमत चलाते जाएंगे इसलिए वक्त हमारी लोही की कड़ाई काम आती है क्योंकि हमारी लोही की कड़ाई है इसलिए ज्यादा तेर गरम रहती है हमें चमत चलाते रहना है और उसे अच्छी तरह भूनते रहना है ग्याल बंद होने के बाद भी हमारा बेशन भूनता रहेंगा उसमें हम आदा कप PCV चीनी डाल देंगे उसे भी अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे अब हम मीडियम फ्लेम पर गेस अन कर देंगे और उसे चम्मच चलाते जाएंगे अब उसमें आदा चम्मच इलाई चिरा लेंगे और थोड़ा सा जैफल घिसके दाल देंगे जैफल से हमारी मिठाई को बहुत ही अच्छा टेस्ट आएंगा अब इसे हम अच्छी तरह मिक्स गेस ओफ कर देंगे अब एक केक टीन में हम घी से अच्छी तरह उसे ग्रीस कर लेंगे अब इसे हम चम्मत चलाते जाएंगे क्योंकि हमारी कड़ाई अभी भी गरम है इसलिए हम चम्मत चलाते रहेंगे वरना हमारा बेशन जल भी सकता है अब उसे हम cake tin में डालेंगे इस तरह हम थोड़ा थोड़ा डालते जाएंगे और उसे अच्छी तरह set कर देंगे जैसे कि आप देख सकते हो मैंने किस तरह किया है इसी तरह set कर देंगे अब उसके उपर हम हमने fry के वे dry fruit डाल देंगे आपके पाद जो भी dry fruit हो वो आप डाल सकते हो अब इसे हम रख देंगे तीन से चार घंटे के लिए चार घंटे हो गए अब इसके हम कट कर लेंगे बहुती अच्छी तरह हमारी मिठाय तैयार हो चुकी है तैयार हो चुकी है हमारी सुजी और बेसन की मिठाई बहुती टेस्टी और मजेदार मेरी इस रेसिपी को जरूर ट्राइब कीजिए लाइक कीजिए शेर कीजिए और सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूले थैंक यू